आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, एक प्रश्न है हमारे पास कि चित्र के द्वारों के दिए गए संयोजनों के निर्गम सिग्नल, जो हमारे पास यहाँ पे जो निर्गत सिग्नल होंगे C1 व C2 को आरेखित कीजिए। पहले हम देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास क्या है, सब में नैंड गेट और ये हमारे पास नैंड गेट प्रयोग किए गए हैं। नैंड गेट के अगर हम दो टर्मिनल को जोड़ दें तो वो एक नोट गेट की भांति कार्य करता है। तो ये हमारे पास होता है ए डॉट बी का बार। तो यहाँ पे ए है, अब ये नोट गेट की तरह कार्य करेगा तो यहाँ पे आएगा ए बार और यहाँ से आएगा बी बार। अब यहाँ पे नैंड गेट को हमने अप्लाई किया, दोनों का डॉट प्रोडक्ट और सारे का बार हो जाएगा। और यहाँ पे हमारे पास आएगा ए डॉट बी के बार का बार। तो यहाँ पे इसका मतलब हमारे पास किसके बराबर हो जाएगा ये A dot B, A bar dot B bar, क्योंकि बार के बार से कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पे जो सी वन का मान आएगा वो आएगा A bar dot B bar. अब हम बात करते हैं सी टू के लिए। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है ए, ये हमारे पास बी, तो यहाँ से आएगा ए बार, यहाँ से आएगा बी बार। अब ये क्या है, ये हमारे पास एक नोर गेट है। नोर गेट क्या करता है कि दोनों जितने भी इनपुट है सबको जोड़ता है और सारे का बार कर देता है। तो यहाँ से इसका सी टू का जो मान होगा हमारे पास वो आएगा A bar plus B bar सारे का बार, जो बराबर होगा ए प्लस हो जाएगा डॉट में और ये हो जाएगा हमारे पास बी। तो ये हो जाएगा हमारे पास ए डॉट बी, क्योंकि बार के बार से कैंसिल हो जाता है। तो यहाँ से ए डॉट बी ये हमारे पास आ गया सी वन और ये हमारे पास अब हमारे पास जो सी टू का मान आया है यहाँ से वो हमारे पास किसके बराबर आया है, ये जो सी टू का मान आया है वो ए डॉट बी के बराबर आया है। तो इसको हम लिख सकते हैं A dot B, A dot B, क्योंकि यहाँ पे इसकी बार से बार का मतलब ये ए डॉट बी के बराबर होगा। अब हम इसमें देखते हैं कि हम हमें इसमें जो ये सारणी दी है जहाँ पे ये आरेख होगा, ये आरेख मुझे बनाना है। आरेख क्या बनेगा, एक सी वन के लिए बनाना है, एक मुझे सी टू के लिए बनाना है। ये सी वन के लिए होगा और ये हमारे पास हो जाएगा सी टू के लिए। तो सी वन और सी टू के लिए अब हम इसमें देखते हैं। तो पहले अब हम देखते हैं सी वन के लिए। सी वन के लिए क्या बनेगा यहाँ पर, यहाँ पे सी वन के लिए ये इनपुट कितना है, यहाँ पे पहले इनपुट है हमारे पास एक, इनपुट एक है, यहाँ पे इनपुट है जीरो। तो यहाँ पे इनपुट एक है, यहाँ पे जीरो है। तो ए हमारे पास एक, एक का बार कितना होगा जीरो, और बी हमारे पास है जीरो, जीरो का बार होगा एक। तो जीरो गुना एक ये हो जाएगा हमारे पास जीरो। पहले के लिए जीरो आएगा, उसके बाद ये एक है, ये भी एक है, एक का बार जीरो, जीरो का एक का बार जीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो। उसके बाद फिर से यहाँ पे हमारे पास है ए जीरो और ये है एक, तो जीरो का बार एक और एक का बार जीरो, तो ये भी कितना होगा जीरो। उसके बाद ये हमारे पास एक, एक का बार जीरो और ये हमारे पास है जीरो, जीरो का बार एक, तो ये भी कितना हो जाएगा शून्य। उसके बाद फिर से ये दोनों कितने हैं जीरो जीरो, तो ये भी जीरो का बार एक, जीरो का बार एक, तो यहाँ पे आएगा एक। तो इसलिए हमारे पास इसकी जो सारणी बनेगी वो पहले के लिए यहाँ से यहाँ तक ये यहाँ से यहाँ तक के लिए बनेगी। तो पहले हम बनाते हैं C1 के लिए। C1 के लिए सॉरी तो C1 के लिए पहले यहाँ पे ज़ीरो आएगा, फिर हमारे पास ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर हमारे पास आएगा एक। तो यहाँ से यहाँ तक के लिए हमारे पास जो मान आएगा वो ज़ीरो हो जाएगा, फिर हमारे पास शून्य हो जाएगा, फिर हमारे पास शून्य जैसे कि आउटपुट आया है, तीन चार तक हमारे पास शून्य रहेगा, फिर हमारे पास हो जाएगा एक। तो ये हमारे पास आएगा C1 के लिए आउटपुट। अब हम बात करते हैं C2 के लिए। C2 के लिए अब हमारे पास जो मान है, अब यहाँ पे दोनों हमारे पास कितना है, C2 के लिए यहाँ पे एक गुणा ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट ज़ीरो हो जाएगी तो एक गुणा ज़ीरो ज़ीरो, उसके बाद ये एक गुना एक एक, फिर हमारे पास आएगा ज़ीरो गुना एक ज़ीरो, एक गुना ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो गुना ज़ीरो तो भी हमारे पास क्या आएगा ज़ीरो। तो ये हमारे पास आ गया C2 के लिए आउटपुट। अब हम इसमें C2 के लिए आउटपुट बनाते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास पहले आएगा ज़ीरो, फिर आएगा हमारे पास सेकंड के लिए एक आएगा, फिर हमारे पास सबके लिए आएगा ज़ीरो। तो ये C1 और C2 के लिए आउटपुट है जो हमें इस केटो के द्वारा मिली है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।